आज क्रिशी मंत्री मान्या अर्जुन मुंडा जी, ग्रै मंत्री राज्य मान्या नित्या नंद राई जी और पंजाब सरकार के किम्त मान जी और सभी केम्रा और राज्य सरकार के अधिकारियों ने सम्युक किसान मोर्चा नौन पुलिटिकल और भारतिय किसान मजदूर यूनियन और अन्य कुछ बहुत ही अच्छे वातावरन में एक सकारात्मक चर्चा नए विचारों के साथ, नए सोच के साथ कैसे जीने दस वर्ष में अलग-अलग काम किये उसको और आगे बढ़ाने के हिसाब से लंबी चर्चा हुई है चाहे वो MSP की खरीदो जिसमें अभूत्पुर्वक व्रिद्धी हुई कहा 2004 से 2014 के बीच मात्रे 5.5 लाग करोड की वही मोदी जी के कारेकाल में 18 लाग करोड से अधिक खरीद हो चुकी है और अब तो खरीद चल रही है धान की और गेउं की अब शुरू हो जाएगी प्रदान मंत्री किसान सन्मान निदी हो जिसमें 2,80,000 करोड रुपए अभी तक 11 करोड से अधिक किसानों को दे चुके हैं प्रदान मंत्री फसल भीमा योजना हो जिसमें जो किसानों ने प्रीमियम भरा उसका तीन गुना किसानों को लाब वापिस मिल चुका है और चाहे वो फटिलाइजर को कम खीमतों में उपलब्त कराने है तूं यूपिये के समय से बढ़कर लगबग तीन गुना सबसिडी सालाना देने की बात हो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी की सरकार उनके समवेदन शील नित्रत्व के उनके मार्गदर्शन के कारण सदेव भारत के किसानों के हितों के लिए काम करती रही है आज यूनियन के प्रतिनिद्यों ने कुछ ऐसे विशय सामने रखे जिसमें तीन-चार प्रमुक अंच को जोड़कर एक सहमती से लगबख दोनों पक्षों के बीच में वारतालाब के माद्यम से लंबी चर्चा, सकारात्मक सोच, पॉजिटिव आटिटिउड के साथ और थोड़ी इनोवेटिव, आउट ओफ दो बॉक्स तिंकिंग करके कुछ सुझाओ जिससे पंजाब का भी लाब होगा, पंजाब हर्याना के किसान हो, पंजाब हर्याना की जमीन की समस्या हो और साथी साथ पूरे देश के किसानों को भी, देश की अर्थविवस्ता को भी और देश के उद्भोक्ताओं को भी सभी को लाब हो सके ऐसा एक मार्क चर्चा के माध्यम से निकला है, किसानों के प्रतिनिदियों ने बात रखी थी के खास तोर पे पंजाब हर्याना में धान के खेती की वज़े से जो वाटर टेबल बहुत नीचे गया है पानी की जो किलत हुई है, जो जमीन बंजर होते जा रही है उसके कारण क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन आती आवशक है साथी साथ उन्होंने बताया के जो कोटन, कापूस पहले या बड़े पहमाने पे पैदावार होती थी उसकी पैदावार भी काफी कम हुई है क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन से देश में अगर दलान बने उड़त, मसूर, अढ़त, तूर डाल जो होती है ऐसी डाले बनती है, तो देश का आयात भी कम होता है देश का उद्भोकताओं की जरूरते भी पूरी की जा सकती है पंजाब का पानी भी बचेगा और MSP लगबग 8000 और कई केसिस में तो 8000 से भी अधिक होने के कारण किसानों की आमदनी में भी अच्छी मात्रा में व्रिद्धी हो सकती है इसी के साथ साथ एक अनुरोथ मानने किसान भाईयों ने किया कि मक्ये की खेती में भी पंजाब के किसान जाना चाहते है मक्ये की खेती से भी पंजाब के किसानों को राहत मिलेगी लेकिन एक जो समस्या उनके सामने है कि अगर वो क्रॉप डाइवर्सिफाई करें अगर दाल बनाएं मक्का बनाएं कॉटन की खेती को पुनर जीवित करें और अगर मार्किट में कीमते MSP से नीचे हो जाएं तो उनको नुकसान होगा किसानों को और ओचाते दे कि इसका कोई एक ऐसा मार्क बने जिससे किसानों को भी लाब हो और देश को भी लाब और प्रदेश को भी लाब हो तो हमने एक प्रस्ताव आज चर्चा किया है बड़े अच्छे महौल में किसान, संगटनों ने, नेताओं ने, माने किशी मंत्री जी ने और पंजाब सरकार ने बहुत ही एक इनोवेटिव, आउट ओफ दा बॉक्स आइडिया पे चर्चा किये कि सरकार की प्रोमोटेट जो कोपरेटिव सोसाइटीज है, चाहे वो एन्सी सी एफो, नैशनल कंजूमर कोपरेटिव फेडरेशन, नैफेड, ऐसी संस्ताओं द्वारा, जो किसान अपना क्रॉप डाइवर्सिफाई करके, या तो तूर दाल बनाए, उड़त दाल बनाए, मसूर की दाल बनाए, या बक्का बनाए, उनको पाथ साल के लिए एक कॉंट्राक्ट करके, एन्सी सी एफ और नैफेड, गैरेंटी करेगा, कि अगले पाँच साल तक, जो भी क्रॉप डाइवर्सिफाई करके, ये चार प्रॉडक्स बनाएगा, चार उत्पादन खेती के करेगा, उसको ये संस्ताओं, में MSP पर खरीदेगी, कोई कॉंट्रिटी की लिमिट नहीं होगी, एक पोर्टल बनाया जाएगा, वैसे डेटा तो अलड़ी है, कौन किसान, कितने जमीन पर क्या खेती कर रहा है, उससे स्वभाविक तोर से पता लग सकता है कौन डाइवर्सिफिकेशन करता है, और पाच साल की का करार कॉंट्रैक किया जाएगा, नैफ्रेड और NCCF द्वारा, जिससे जो भी किसान ये डाइवर्सिफाई करें, उससे पंजाब की खेती भी बचेगी, पंजाब का वाट पंजाब की जमीन, किसानों की आमनरी भी बढ़ेगी, और उनको सुनिश्चित होगा, कि जो भी उत्पादन है, वो MSP पर नैफ्रेड और NCCF खरीदेगी, इसी के साथ साथ हम चाहते हैं कि कौटन पुनर जिवित हो, पंजाब फिर एक बार कौटन की खेती में, कापूस की खेती में अपना प्रात्मिक स्थान ले, तो जो भी किसान कौटन की खेती भी पुनर जिवित करता है, शुरू करता है फिर से, उनके लिए भी कौटन कॉर्परेशन ओफ इंडिया इसी प्रकार का एक पाथ साल का करार करेगी, लीगल एगरिमेंट करेगी, और वो पाथ सा करने के माद्यम से या पुनर जिवित करके कौटन के खेतों से उसको पाथ साल के लिए MSP पर जो CACP द्वारा निर्दारित MSP होते हैं, उस पर खरीदने का एक प्रस्ताव सामने आया है, किसान संगटोने ने बताया कि वो यहाँ पर इस पे निर्णे लेने के बदले कल सुबह तक हमें अपना निर्णे बताएंगे, हम भी दिल्ली जाके बाकी जो विभाग है और NCCM Nafit से चर्चा कर लेंगे और मेरा विश्वास है, जिस अच्छे वातावरन में आज की चर्चा हुई है, उस वातावरन में दोनों पच्छ, सकारात्मक सोच के साथ, पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ेंगे, बाकी कई सारे और छोटे विशे थे जिनको समाधान पहले ही आपसी बादचीत से कर दिया गया था, कुछ और मुद्धे आवशक होते ही हैं, समय समय पे निकलते हैं, कुछ और विशे के उपर बादचीत, माने क्रिशे मंत्री जी के साथ देश भर के किसान संगटनों, अलग-अलग किसान संगटन कुछ यहां हैं, कुछ आज के मीटिंग में नहीं भी हैं, उनकी भी कुछ विचार विमर्श करके, एक्सपर्ट से बात करके, और विशेयों पे भी लगातार चर्चा, विचार विमर्श और संपर्क बना रहेगा, अगली मीटिंग कब होगी मंत्री जी जी अगर तो कल सुबह तक इनका फैसला आ जाता है, तो मुझे लगता है कि इनी लाइन्स पर पर हम आगे प्रोसीड करेंगे, और यह हम अनुरोद करेंगे, कि मान्या किसान इसको कॉल आफ करें, बाकी जो विशे हैं वो काफी गहरे विशे हैं, पॉलिसी डिरिविन विशे हैं, बाकी विशे जो पॉलिसी से संबंदित हैं, उनको ऐसे समादान करना एक टेबल पर बैठके कुछी लोगों से चर्चा करके संबंद नहीं है, अभी चुराव आने वाले चुनाओं के बाद नई सरकार बनेगी, ऐसे विशे के उपर लगातार चर्चा जारी रहेगी, और पॉलिसी के जो और विशे हैं, उसके उपर प बाकी विशे के उपर बाद में चर्चा का सिलसिला चालू रहेगा, मैं समझता हूँ, आज के पॉजिटिव वातावरण में जो बात सीत हुई है, उसको मेरा पूरा विश्वास है, कि मीडिया के बंदू, सभी देश्वासी, सभी देश के किसान, इसको सकारात्मक और पॉ झाल